हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत है आपका आपके अपने चलो HOME TUITION पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, जून जुलाई में वैकेंसी आई BSF HEAD CONSTABLE ministerial, ASI steno, कुल मिला के 1526 पदों पे वैकेंसी आई। और इस बार एक नया बदलाव यहाँ पे किया गया कि जो पैरामिलिट्री फोर्सेज अलग-अलग अपने डिपार्टमेंट की वैकेंसियां निकालती थी, हेड कांस्टेबल, मिनिस्ट्रियल और एएसआई की, इस बार सभी को मिलाकर सीएपीएफ HCM का नाम दिया गया और सभी की कंबाइंड वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई। तो दोस्तों, पहले क्या होता था कि जैसे सीआईएसएफ HCM अपना निकालती थी, उसका एग्जाम पैटर्न अलग होता था, एसएसबी का अलग होता था, इधर सीआरपीएफ का अलग होता था, बीएसएफ का अलग एग्जाम पैटर्न होता था। इस बार क्या होगा कि सभी का एग्जाम पैटर्न भी अलग होगा, यानी कॉमन एग्जाम पैटर्न होगा। तो इस हिसाब से इस बार क्या हम Expected Cut OFF, ये Expected Cut OFF इसलिए है, आप इसको इस प्रकार से सोचिए कि आप जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, एक टारगेटेड स्कोर आपको लेके चलना पड़ेगा। बात आ रही समझ में कि दिमाग में आपको ये टारगेट रखना है कि इतना तो मेरे को कम से कम अचीव करना पड़ेगा यदि मुझे सरकारी नौकरी लेनी है। और बीएसएफ या सीआईएसएफ या अपनी मन मर्जी की जो पोस्ट आप चाहते हैं उसमें अगर आपको डायरेक्ट हेड कांस्टेबल मिनिस्टर बनना है, क्योंकि बिना डायरेक्शन के तो आप गधे और घोड़े में कोई फर्क नहीं रह जाएगा। जब तक आपके पास टारगेट नहीं है कि मेरे को वहां पे पहुंचना है, तब तक आप अपने लक्ष्य की ओर आगे नहीं बढ़ पाएंगे और ना ही मोटिवेट हो पाएंगे। बहुत सारे बच्चे कमेंट करेंगे कि अभी पेपर तो हुआ नहीं है, कट ऑफ की वीडियो लेके आ गया, ठीक है। तो ये उन बच्चों के लिए नहीं है, ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जिनको वास्तव में ही सरकारी नौकरी का जो सपना है वो साकार करना है, क्योंकि लाखों की भीड़ फॉर्म अप्लाई करती है। हमने एसएससी जीडी में देखा, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में देखा, रेलवे एनटीपीसी में देखा, रेलवे ग्रुप डी में देखा, हर भर्ती में यही हाल होता है। अभी आप आरपीएफ में भी देखेंगे कि फॉर्म भरने की जब बारी आती है, लाखों की संख्या में फॉर्म भरे जाते हैं, लेकिन जब पेपर देने की बात आती है तो लाखों बच्चे पेपर देने भी नहीं जाते। वही हाल आपका एसएससी जीडी में कि जिन बच्चों ने पेपर दिया है उसमें से भी साढ़े तीन लाख से ज्यादा बच्चे फिजिकल के लिए बुलाए गए हैं कांस्टेबल जीडी के लिए। यानी ये वो बच्चे हैं जिन्होंने रिटन एग्जाम पास कर दिया, भर्ती का एक पड़ाव पार कर दिया, लेकिन फिर भी लगभग 90 से 1 लाख बच्चे, यानी 90,000 से 1 लाख बच्चे फिजिकल देने भी नहीं जाएंगे। बात आ रही समझ में? तो कहने का मतलब यह है कि फॉर्म को देखकर और एक्चुअल जो डाटा उसमें जमीन आसमान का फर्क होता है। तो जो इस प्रकार का कमेंट करेगा कि अभी एग्जाम नहीं हुआ है, कट ऑफ की वीडियो लेके आ गए, तो ये वीडियो उनके लिए नहीं है। आप यहां पे यहीं पे इस वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं, क्योंकि हमारा जो टारगेट है उन बच्चों के लिए जो वास्तव में ही ड्रीम रखते हैं और सरकारी नौकरी को हर हाल में अपने हक में परिणाम को लेकर आना चाहते हैं तो उनके लिए वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और जरूरी हो जाती है। तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज अपडेट को पाने के लिए हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपडेट देना चाहेंगे। आपने क्योंकि जून जुलाई में फॉर्म आया था, बहुत सारी जगह आपने कोर्स लेके देख लिया होगा, ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी देख लिया होगा, यूट्यूब पे अपना टाइम वेस्ट भी करके देख लिया होगा। जब तक आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा, जब तक आप एक एक टॉपिक के बीच से नहीं गुजरोगे, तब तक स्कोर नहीं बढ़ेगा। अगर आपका स्कोर आ रहा है और आपको लग रहा है कि उतने स्कोर में आपका सिलेक्शन हो जाएगा, तो आपको हमारे कोर्स में आने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन आपको लग रहा है कि मैं हर जगह पढ़ के देख लिया हूं, लेकिन मेरा स्कोर नहीं बढ़ पा रहा है, विशेषकर मैथ में आपका स्कोर अचीव नहीं हो पा रहा है, मैथ समझ में नहीं आ रहा है, तो हम आपको इनवाइट कर रहे हैं हमारे नए बैच में। बिल्कुल फ्रेश बैच रहने वाला है। मंडे से इसमें क्लासेस शुरू हो जाएंगी। डेली दो से तीन घंटे की क्लास दूंगा। जैसे आज आपको दो से तीन घंटे की केवल मैथ की क्लास मिलेगी। मैथ का कोई भी टॉपिक हमने उठाया वो टॉपिक पूरा करेंगे, उसके बाद ही अगले सब्जेक्ट पे जाएंगे। जैसे हिंदी का मान लीजिए संज्ञा टॉपिक मैंने स्टार्ट कर दिया, तो जब तक संज्ञा नहीं पूरा होगा संज्ञा ही क्लास आपको मिलेगी डेली दो से तीन घंटे। बात आ रही समझ में? और हैंड रिटन नोट से बढ़िया तरीके से आपको हिंदी, कंप्यूटर और जो क्लरिकल एप्टीट्यूड है वो आपको पढ़ाया जाएगा और मैथ में टॉपिक वाइज कंसेप्ट बिल्डिंग के साथ आपको पढ़ाने का प्रयास मैं करूंगा। तो अगर आपको लग रहा है कि आपका स्कोर नहीं बढ़ पा रहा है, कहीं ना कहीं कमी है, क्योंकि दोस्तों स्कोर तभी बढ़ेगा जब आप एक एक टॉपिक को पहले दिमाग से निकालोगे। बात आ रही समझ में? यानी दिमाग से निकालने का मतलब है कि दिमाग के अंदर से गुजारोगे उस चीज को कि हाँ ये मैंने पढ़ लिया, ये मेरे को आता है, ये मेरे को आता है, तब जाके आप मॉक टेस्ट लगाइए, ठीक है। और अभी डरने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं, अभी आपका फिजिकल होगा उसके बाद रिटन एग्जाम होगा। अभी आपके पास लगभग लगभग छह महीने का टाइम है आपके एग्जाम के लिए और इतना टाइम सुफिशिएंट है। हमें तो आपके केवल दो से ढाई महीने चाहिए। जनवरी के आसपास हमें सिलेबस पूरा करवा दूंगा, चाहे वो मैथ हो, रीजनिंग हो, कंप्यूटर हो, क्लरिकल एप्टीट्यूड हो, ठीक है, पांचों सब्जेक्ट आपके पूरे हो जाएंगे। तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, डाउनलोड कीजिए, रजिस्टर कीजिए और बैच को बाय now कर लीजिए। मात्र पांच सौ रुपए की इसकी फीस है। और बैच से रिलेटेड अगर कोई डाउट आपको, तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर मैं आपको दे रहा हूं, कलर मैं चेंज कर देता हूं ताकि आपको दिखे। व्हाट्सएप नंबर है नवासी जीरो दस अट्ठाईस एक सौ अट्ठावन। इस पर कॉल मत कीजिएगा, व्हाट्सएप कीजिए। यहां लिख लेता हूं नवासी जीरो दस अट्ठाईस एक सौ अट्ठावन। इस पे आप व्हाट्सएप करिए, कोई डाउट है बैच से रिलेटेड तो आप हमें पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए आइए बात करते हैं। तो मैं यहां पे रेफरेंस ले रहा हूं सीआरपीएफ एचसीएम भर्ती का। इसका क्या रेफरेंस है सर जी? क्योंकि सीआईएसएफ का पैटर्न तो बिल्कुल ही डिफरेंट था, उसमें तो 25 एसएससी जीडी वाला पैटर्न था, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग भी नहीं थी। और दूसरा कि पेपर का लेवल भी जीडी से भी हल्का था, तो उसकी कट ऑफ तो 85 87 तक तो मतलब टाइपिंग के लिए बुलाया गया, फिर फाइनल कट ऑफ तो 90 को पार कर गई जनरल की, तो उसको तो छोड़ दीजिए। मैं कंपैरिजन कर रहा हूं कि वो भर्ती जिसकी वैकेंसी भी लगभग बराबर थी, एग्जाम पैटर्न भी लगभग सेम था, तो उनकी हम बात कर रहे हैं। तो सीआरपीएफ एचसीएम की जो भर्ती आई थी दोस्तों, जनवरी फरवरी 2023 में आई और मार्च अप्रैल के आसपास का पेपर करवा लिया गया था। इसमें जो टोटल वैकेंसी है चौदह है, मैं रेफरेंस ले रहा हूं खाली, ठीक है। इस बार जो वैकेंसी है कितनी है दोस्तों, 1526, केवल 100-150 वैकेंसी का फर्क है, लगभग वैकेंसी बराबर है। अच्छा, एग्जाम पैटर्न की बात करें तो एग्जाम पैटर्न था हिंदी इंग्लिश, ठीक है, हिंदी या इंग्लिश में से एक करना था, 25 क्वेश्चन मैथ, 25 क्वेश्चन रीजनिंग और क्लरिकल एप्टीट्यूड। हालांकि क्लरिकल एप्टीट्यूड में जीके के क्वेश्चन भी यहां पे थे, तो कुल मिला के 100 क्वेश्चन यहां पे पूछे गए, 100 नंबर का पेपर था, ठीक है। अच्छा, आप कट ऑफ पे नजर मत दौड़ाइए, पहले आप ये देखें कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहा। भैया जितने भी बच्चों ने फॉर्म भरा, चाहे 8 लाख थे, 6 लाख थे, 10 लाख थे, 12 लाख थे, सभी को पहले रिटर्न एग्जाम के लिए बुलाया गया, यानी सारे की सारी भीड़ पहले एग्जाम में बैठी, ठीक है दोस्तों। अच्छा जी, फिर उसमें से टाइपिंग के लिए बुलाया गया, कम से कम 3 लिस्ट भैया टाइपिंग के लिए बुलाई गई, 3 लिस्ट सीआरपीएफ की टाइपिंग के लिए लगी दोस्तों। बच्चे टाइपिंग नहीं कर पा रहे थे, हाँ, और फिर जिस बच्चे ने टाइपिंग कर लिया उसको बुलाया गया फिजिकल के लिए, फिर मेडिकल और फिर फाइनल कट ऑफ आपकी लगी। तो उस समय आप ये देखिए भैया, एक बात बताइए, जो कट ऑफ बनी है वो तो रिटर्न के आधार पर बनी है ना, क्योंकि टाइपिंग का कोई नंबर नहीं, फिजिकल का कोई नंबर नहीं, रिटर्न एग्जाम के आधार पर ही कट ऑफ बनी है, यस और नो। तो आप ये देखिए कि रिटर्न एग्जाम में तो सारे की सारी भीड़ बैठी गई है। अच्छा, बीएसएफ में क्या होगा कि भैया पहले फिजिकल है, 8 लाख बच्चों ने फॉर्म भर रखा है, मैं मान के चल रहा हूं 2 लाख बच्चे तो फिजिकल देने जाएंगे नहीं, कितने हो गए, 6 लाख। 6 लाख में से 50% बच्चे फिजिकल में फेल हो जाएंगे, बचेंगे कितने, 3 लाख। यानी जो मोटा मोटा डाटा था भैया, 8 लाख की जो भीड़ है सीधा का सीधा काट दिया जाएगा फिजिकल में, बचेंगे कितने, 3 लाख। यहां पे क्या हो रहा था कि मान लीजिए 8 लाख बच्चों ने यहां पे फॉर्म भरा होगा तो कम से कम 5 से 6 लाख बच्चों ने पेपर दिया होगा, हाँ कि ना। तो वो कंपटीशन और एक ये कंपटीशन, दोनों में फर्क है। तो उस समय नेगेटिव मार्किंग थी सीआरपीएफ में और मल्टीपल शिफ्ट में पेपर हुआ। नॉर्मलाइजेशन के बाद कट ऑफ यहां पे लगी, और जो नॉर्मलाइजेशन के बाद नेगेटिव मार्किंग के साथ जो कट ऑफ लगी वो आपकी दोस्तों ये थी। जनरल कैटेगरी में तिरसठ पॉइंट कुछ गई थी, तो मैं आपको राउंड फिगर दे रहा हूं, एक्चुअल कट ऑफ नहीं बता रहा हूं कि तिरसठ पॉइंट कुछ नहीं है, मैं आपको ये कट ऑफ है ना बिल्कुल रियल है, ये मत सोचना कि अपनी मर्जी से बता रहा हूं, ये रियल कट ऑफ है, ये कट ऑफ रहेगी पहले पॉइंट। ये मैंने रेफरेंस दे दिया कि भैया इतनी कट ऑफ रही है, ठीक है। तो उस समय तिरसठ से चौसठ नंबर आपकी कट ऑफ रही जनरल कैटेगरी में। अच्छा, ईडब्ल्यूएस में छप्पन से सत्तावन, ओबीसी में पचपन से छप्पन, एससी कैटेगरी में चौवालीस नंबर और एसटी में तो भैया उनतालीस नंबर। देख लीजिए आप। अच्छा, इस बार क्या होगा, वैकेंसियां हैं पंद्रह सौ छब्बीस, भर भर के वैकेंसियां हैं। ये वैकेंसियां बीएसएफ में भी है, सीआरपीएफ में भी है, आईटीबीपी में है, एसएसबी में है, सीआईएसएफ में भी है, आसाम राइफल में भी है। बात आगे समझ में। लेकिन इस बार बदलाव ये हुआ कि पहले फिजिकल होगा आपका, तो आधी भीड़ तो फिजिकल से निकल जाएगी। अच्छा, उसके बाद आपका सीबीटी होगा। तो सीबीटी में अगर मान लीजिए तीन लाख बच्चे भी अपीयर होते हैं, मान लीजिए भैया तीन लाख बच्चे सीबीटी में बैठते हैं, तो मान के चलिए एक लाख बच्चे तो ऐसे होंगे जो पचास नंबर का स्कोर पार नहीं कर पाएंगे। बचे कितने? दो लाख। उसमें से बुलाया जाएगा टाइपिंग के लिए और फिर मेडिकल। यानी आपका जो कंपटीशन है ले देख के मोटे मोटे लाख डेढ़ लाख के आसपास मान सकते हो कि हाँ ये हमारा कंपटीशन रहने वाला है। अच्छा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा? तो कुछ कुछ सीआरपीएफ जैसा ही है, बस इसमें कंप्यूटर ऐड कर दिया अलग से, बीस क्वेश्चन कंप्यूटर के आएंगे, बाकी वही है, इंग्लिश या हिंदी में से एक करना होगा, मैथ रीजनिंग। मैं आपको ये कह रहा हूं कि अगर आप हमारे इस बैच में आते हैं ना, तो ये आपको जो सेक्शन दिख रहा है ना, ये वाला मैथ रीजनिंग हिंदी और क्लरिकल एप्टीट्यूड, अस्सी क्वेश्चन का जो पोर्शन है, ठीक है, अस्सी क्वेश्चन का जो पोर्शन है, एक का नंबर लिखा नहीं मैंने मेरे ख्याल से, तो यहां पे अस्सी क्वेश्चन का जो पोर्शन अगर आप बैच में आते हो तो दोस्तों सत्तर के आसपास आप आराम से स्कोर कर लोगे, सत्तर, ठीक है। और सत्तर स्कोर अगर आप यहां पे कर पा रहे हो, मान लीजिए आप सत्तर मत कीजिए, आप पैंसठ कीजिए भैया, मैं मान के रखता हूं कि पंद्रह क्वेश्चन गलत कर दोगे आप, पंद्रह क्वेश्चन गलत कर दोगे। मैं मान के चल रहा हूं कि पांच क्वेश्चन मैथ में आपको नहीं आएंगे, दो तीन क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आपको हिंदी में भी नहीं आएंगे, और दो तीन क्वेश्चन या पांच क्वेश्चन आप मान के चलिए क्लरिकल एप्टीट्यूड में आएंगे। मैं मान के चल रहा हूं कि अस्सी में से पैंसठ स्कोर भी आप कर लेते हो और कंप्यूटर में से दस नंबर भी आप कर लेते हो, पिचहत्तर नंबर तो आपके विदाउट नॉर्मलाइजेशन स्कोर हो जाएगा, ठीक है। और इतना स्कोर आपका काफी है अपनी सीट को पक्का करने के लिए। ये लिख के ले लेना, स्क्रीन, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, और जब फाइनल कट ऑफ लग जाए, आपका रिजल्ट आ जाए, उस समय आप मेरे को ये दिखा देना कि भैया या तो तू चैनल बंद कर दे या फिर दाद दे देना कि हाँ भैया मान गए आपको, ठीक है दोस्तों, कि सारी चीजें वहीं पे आके टिकती है। तो कहने का मतलब यह है कि एग्जाम पैटर्न में कोई खास बदलाव नहीं हुआ। बदलाव किसमें हुआ? सिलेक्शन प्रोसेस में।
कि पहले ही भीड़ आपकी फिजिकल में बाहर हो जाएगी। 1600 मीटर साढ़े छह मिनट में दौड़ना ना आसान नहीं। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि पांच किलोमीटर, 1600 मीटर दौड़ना है साढ़े छह मिनट में, और यह आसान फिजिकल नहीं है। 50% बाहर हो जाएंगे बच्चे। 6 लाख बच्चे भी फिजिकल देने जाएंगे तो 3 लाख तो सीधे उड़ जाएंगे फिजिकल, फिजिकल में 3 लाख के अंदर ही आपका कंपटीशन है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपका डाटा रहने वाला है। तो इस हिसाब से मैं आपको रेफरेंस दे रहा हूं थोड़ा सा कि अगर आप जनरल कैटेगरी में, क्योंकि इस बार नेगेटिव नहीं है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है इस बार, तो थोड़ा सा ये नहीं कि भैया उतनी ही कट हो जाएगी, उसमें नेगेटिव मार्किंग थी, इस बार नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन शिफ्ट तो मल्टीपल ही होंगी। नेगेटिव मार्किंग तो सीआईएसएफ में भी नहीं थी, लेकिन उसका पैटर्न थोड़ा सा इजी हो गया। ठीक है, जबकि सीआरपीएफ का जो पेपर था थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का था, बढ़िया पेपर था। तो इस हिसाब से इस बार क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है और कंप्यूटर वगैरह यहां पे ऐड कर दिया, तो मैं आपको यहां पे बता रहा हूं कि कितना स्कोर आपका सेफ रहेगा। इतना स्कोर आपने कर लिया तो सिलेक्शन कोई माइकालाल रोक नहीं सकता। तो जनरल कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो, मैं आपको बता रहा हूं रो स्कोर, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन थोड़ी है मेरे पास। ठीक है भैया, तो जनरल कैटेगरी में अगर आपका स्कोर 75 के आसपास है तो आराम से सिलेक्शन आपका हो जाएगा। वहीं ओबीसी की बात करो तो लगभग लगभग 72 से 73 नंबर आपका टारगेट होना चाहिए, इतना टारगेट तो रखना ही चाहिए। ठीक है दोस्तों, वहीं ईडब्ल्यूएस में बात करें तो लगभग 71 से 72 नंबर, और एससी में बात करें तो लगभग 68 से 70 के आसपास, और एसटी में लगभग लगभग 62 से 65 क्वेश्चन आपको टारगेट रखना चाहिए। हो सकता है कि आगे चल के कट ऑफ डाउन चली जाए, कि भैया 60 पे अटक जाए, 65 पे अटक जाए, वो देखने वाली बात होगी। लेकिन अभी आप जब तैयारी कर रहे हो और जब मॉक टेस्ट लगा रहे हो, तो अगर आपका स्कोर इस राउंड फिगर में आ रहा है, इसके राउंड कि लगभग लगभग जनरल कैटेगरी में 75 के आसपास आप स्कोर कर रहे हो, तो मान के चलिए नौकरी लगभग लगभग पक्की हो आपकी हो चुकी है। ठीक है भाई, तो ये आपके लिए वीडियो हमने बनाई है, तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आप इसी टारगेट को, मैं कह रहा हूं कि मिनिमम इतना टारगेट रखिए, इससे ज्यादा आप 100 में से 100 लेके आइए, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि हर बच्चा जो कट ऑफ है वो बनती है एवरेज स्कोर पे। टॉपर्स तो यहाँ पे 90 प्लस को भी पार करेंगे, है ना, लेकिन सिलेक्शन होना चाहिए। तो मैं बात कर रहा हूं कि सिलेक्शन कितने स्कोर पे हो सकता है, जो चीजें पिछले डाटा के आधार पे हमने देखी है। मैंने बीएसएफ का भी देखा है FINAL CUT OFF, सीआरपीएफ का देखा है, सीआईएसएफ का देखा है, सारे देख के फिर आपको बता रहा हूं। ठीक है दोस्तों, तो मेरे अकॉर्डिंग अगर इतना स्कोर आप कर लेते हैं अपनी अपनी कैटेगरी में, तो आपका सिलेक्शन मान के चले कि पक्का हो जाएगा। लेकिन आपको ये नहीं है कि एक मॉक टेस्ट में 75 स्कोर हो रहा है, दूसरे में आपका 65 हो रहा है, स्कोर को मेंटेन करना है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो लाइक करें, शेयर करें, चलो सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। और आप भी इस टारगेट को अचीव करना चाहते हो और कहीं ना कहीं आपकी कमी है, तो आइए हमारे बैच में जुड़ जाइए। मंडे से इसमें क्लास हम दे रहे हैं मात्र 500 रुपए। ये कंप्लीट कोर्स की फीस है दोस्तों। बहुत सारे साथी पूछ रहे थे कि क्या ये मंथली है, नहीं, कंप्लीट कोर्स की फीस 500 रुपए, मात्र 500।
और एक साल की वैलिडिटी के साथ आपको ये बैच दे रहे हैं, एक साल तक आपके पास बैच पड़ा रहेगा, जब चाहो जहां चाहो वीडियोस को देख सकते हो, पीडीएफ नोट्स देंगे, सारी चीजें देंगे, ठीक है। तो एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड कीजिए, रजिस्टर कीजिए, बैच को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। धन्यवाद, जय हिंद।